हेलो दोस्तों, आप सभी का the E Nub पर स्वागत है। मैं Vishwajeet Singh. दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं चिपको आंदोलन, Chipko Movement के बारे में। दोस्तों ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है दोस्तों, क्योंकि अगर आप कभी भी किसी भी तरह के एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो तो वहाँ पर अक्सर चिपको आंदोलन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि इस आंदोलन की शुरुआत किसने की, कब की गई, कहाँ पर की गई, ठीक है, क्या कारण थे, क्या प्रभाव थे, इस तरह के क्वेश्चन होते हैं। साथ साथ दोस्तों इस आंदोलन के बाद से पूरे भारत के अंदर में ecofeminism बढ़ गया, जिसके कारण से हमें ये भी जानना जरूरी है कि ऐसा क्या हुआ इस आंदोलन में जिसके बाद से पूरे भारत में ecofeminism बढ़ गया, ठीक है। तो इस कारण से आज इसकी वीडियो देखिए, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें सीखने वाली हैं इस वीडियो में, तो जरूर देखिए। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मीनिंग की बात करते हैं कि मतलब क्या होता है चिपको आंदोलन का। चिपको मतलब चिपकना, आंदोलन का मतलब आप सभी जानते हो। तो ये आंदोलन जो है एक पर्यावरण रक्षा आंदोलन है जिसकी शुरुआत 1970 में हुई, जिसमें क्या किया कि महिलाओं ने पेड़ से चिपक कर, पेड़ों से चिपक कर, पेड़ों की रक्षा करने के लिए पेड़ से चिपक गए, पेड़ों को गले लगा लिया, जिस कारण से इस आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन पड़ गया। मतलब जो पेड़ हुआ करते थे, पेड़ों को जब लोग काटने के लिए आए तो उससे गले लग लिए, ठीक है, और उन्हें काटने नहीं दिया गया पेड़, ठीक है, जिसके कारण से इसका नाम चिपको आंदोलन पड़ गया। अब इसके डिटेल में हम एक एक बातें करते हैं, एक एक पॉइंट को देखते हैं कि क्या था आंदोलन, किसने शुरुआत करी और क्या कारण था इसको शुरुआत करने का, ठीक है दोस्तों। तो डिटेल में करने वाले हैं, डिटेल एनालाइज करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखें, जरूर देखें। तो वो सबसे पहले फ्रेंड्स, ये उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में 1970 को इस आंदोलन का स्टार्ट हुआ था, ठीक है। पहले ये उत्तर प्रदेश के चमोली ज़िले में पड़ता था, पर अभी ये उत्तर प्रदेश नहीं है, ये Uttarakhand में बदल चुका है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का जब टुकड़े हुए तो ये Uttarakhand के चमोली ज़िले में पड़ता है अब, ठीक है। तो और ये पर्यावरण रक्षा आंदोलन है, पर्यावरण को बचाने के लिए, जंगल को बचाने के लिए, पेड़ों को बचाने के लिए इस आंदोलन की शुरुआत की गई। इस आंदोलन के जो प्रमुख जो लोग थे जिसने जिन्होंने शुरुआत किया, तो sunderlal Bahuguna, ठीक है, कामरेड गोविंद सिंह रावत, चंडी प्रसाद भट्ट, श्रीमती Gauri Devi, इन सब के कारण इस आंदोलन की शुरुआत हुई, ठीक है। ये शुरुआत करने वाले लोग थे। श्रीमती Gauri Devi के कारण इस आंदोलन को ecofeminism का नाम मिला। क्यों फ्रेंड्स? क्योंकि जो ये आंदोलन था पूरी तरह से महिला आंदोलन था, ठीक है। महिलाओं के द्वारा ही पेड़ की रक्षा करने के लिए पेड़ों से चिपका गया, ठीक है। उसमें Gauri Devi के नेतृत्व में ही वो सारे लोग पेड़ से चिपके, जो भी महिलाएं थी, ठीक है। 27 महिलाओं ने पेड़ से चिपक कर पूरे पेड़ों की रक्षा करी थी, जिसके कारण से इस आंदोलन का नाम ecofeminism के नाम से भी जाना गया। और पूरे भारत में इस आंदोलन का देखा देखी बहुत सारे आंदोलन किए गए जो ecofeminism के बेस्ड पे थे, जो मैंने शुरुआत में बताया था ecofeminism, वहाँ पे इसकी बात कर रहा हूँ मैं। और देखते हैं आगे, इस आंदोलन को शुरुआत करने का कारण क्या था, रीज़न क्या था। तो सबसे पहले हम बेस जानते हैं कि 1970 में एक बाढ़ आती है दोस्तों, ठीक है, Uttarakhand में, पूरे यूपी में, पहले तो यूपी में, पूरे यूपी में एक बाढ़ आती है 1970 के करीब में, ठीक है, जिसके अंदर में क्या होता है, 400 किलोमीटर का इलाका ध्वस्त हो जाता है, 400 किलोमीटर का पूरा एरिया खत्म हो जाता है, इस तरह से नुकसान इतना होता है। 5 बड़े पुल, हजारों मवेशी, लाखों रुपए की लकड़ी, ईंधन नष्ट हो जाते हैं। साथ साथ 48 मेगावाट का बिजली उत्पादन भी ठप हो जाता है। जहाँ पे बिजली का उत्पादन किया जाता है, 48 मेगावाट का पूरा प्लांट था वो पूरा ठप हो जा ठप हो जाता है। तो इतना भयानक ये बाढ़ थी। अब पूछोगे सर आप तो चम, वो बता रहे थे चिपको आंदोलन बता रहे थे, यहाँ पे बाढ़ कैसे आ गई? तो दोस्तों चिपको आंदोलन से पहले जब ये बाढ़ आई हुई थी तो उसके कारण से लोगों को ये समझ में आया कि हमारे लिए पेड़ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों जो पेड़ लगे हुए थे पहाड़ों के ऊपर में, उन्होंने बाढ़ का पानी बहुत हद तक रोक दिया था। ठीक है, बाढ़ का पानी वहाँ से मिट्टी नहीं बहने दी। ठीक है, मिट्टी को, क्योंकि पेड़ क्या करते हैं, पेड़ की जड़ें मिट्टी को पकड़ के रखते हैं, जिससे कभी बाढ़ वाढ़ आता है तो वो पेड़ मिट्टी नहीं बहती है, मिट्टी नहीं कटती है। ठीक है, जिसके कारण से पहाड़ बचे रहते हैं, ठीक है, जंगल बचा रहता है, पेड़ बचे रहते हैं, इस तरह की चीज़ें थी। तो लोगों को ये समझ में आया कि पेड़ की क्या वैल्यू है। तो अब सरकार ने पेड़ को काटने का जब ऑर्डर दिया तो लोगों को लगा कि अगर पेड़ कट जाएंगे पहाड़ पे से, ठीक है, जंगलों में से, तो यार हमारा सबसे मेन चीज़ क्या होगा, पहले तो रोजी रोटी हम खाएंगे पिएंगे कहाँ से, हमारा जीवन व्यापन कहाँ से करेंगे यार, हमारी संस्कृति जो हम बचपन से रह रहे हैं या फिर हमारा जो कल्चर है वो पेड़ों पर ही, जंगलों पर ही निर्भर है। और साथ साथ अगर बाढ़ आती है या कुछ आता है तो हम उसका बचाव कैसे करेंगे जब पेड़ ही नहीं रहेंगे तो, क्योंकि पेड़ हमारा बहुत हद तक बचाव करते हैं। ठीक है, जिसके कारण से ही इस आंदोलन की शुरुआत होती है। समझ में आता है दोस्तों आपको बेस स्टार्ट करते आगे। तो दोस्तों ये कुछ तस्वीरें हैं किस तरह की बाढ़ थी 1970 की, तो आप देख सकते हो कि क्या पूरा इलाका किस मंजर में बदला हुआ है। ठीक है, पूरा ये Uttarakhand का इलाका है जहाँ पे पूरी ध्वस्त हो चुकी है। जब पहाड़ ऊपर से पानी गिरता था तो किस तरह से ध्वस्त हो जाता था, जब मिट्टी कट के आती थी तो पूरा पूरा मकान दब जाते थे मिट्टी के नीचे। तो जिसके कारण से पेड़ को बचाना बहुत ज़रूरी उनको लग रहा था लोगों को। ठीक है, पेड़ कटाई की तस्वीर कि किस तरह से पेड़ काटे जा रहे थे। ठीक है, अब सबसे पहले कुछ और बेसिक चीज़ें जानते हैं कि इस आंदोलन को ऐसा नहीं होता कि भाई उन बस मतलब मन मन में आ गया पेड़ काटने वाले और हम जाके चिपक गए, बच गया और ये आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन बढ़ गया, ऐसा कुछ नहीं था। सबका कुछ कहीं ना कहीं लिंक होता है, कहीं ना कहीं कोई बेस होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन्नीस सौ बासठ में क्या होता है, ग्राम स्वराज संघ बनाया जाता है। ठीक है, एक संस्था बनाई गई, मतलब एक मान लो एक संस्था बनाई गई जिसका नाम दिया गया ग्राम स्वराज संघ, जिसका मुख्यालय गोपेश्वर में होता है। गोपेश्वर चमोली के गोपेश्वर में, चमोली जिले के गोपेश्वर में उसका मुख्यालय बनाया जाता है। ठीक है, उसके बाद से एक इलाहाबाद की कंपनी होती है साइमन कंपनी, जिसको वन विभाग के द्वारा चौबीस सौ इक्यावन पेड़ों को काटने का ठेका दे दिया जाता है कि भाई चलो आप जाओ पेड़ काट लो। टोटल कितने पेड़, तो चौबीस सौ इक्यावन पेड़ आप काट सकते हो, ऐसा कहा गया। तो उसके बाद से चौबीस सौ इक्यावन पेड़ काटने का जब ऑर्डर दिया गया तो भाई जब लोगों को पता चला यार चौबीस सौ इक्यावन पेड़ कटेंगे मतलब यार आधा जंगल, आधा ज़्यादा जंगल खत्म हो जाएगा, तो फिर हमारे पास बचेगा क्या, हमारी सुरक्षा कौन करेगा और हम खाएंगे पिएंगे कैसे। और लोगों लोगों को विरोध नहीं करना था यार चल काट रहे कोई दिक्कत नहीं है, पर लोगों ने विरोध क्यों किया, क्योंकि इस जो जंगल था सबसे पहला अधिकार लोगों का था, क्योंकि लोगों की जो दिनचर्या थी या फिर जो भी जीवन व्यापन का तरीका था वो जंगलों पर बेस्ड था। ठीक है, पर सरकार ने उन्हें लक्कड़ देने से मना कर दिया, क्योंकि जो लक्कड़ थे अंगू के पेड़ थे, ठीक है, अंगू सफ़ेदे के पेड़ थे, तो उस सफ़ेदे के पेड़ से, अंगू के पेड़ से वे हल वल बनाया करते थे।
ठीक है, खेती के औजार बनाए जाते थे, पर सरकार ने उन्हें देने से मना कर दिया। जिसके बाद से जब वो ठेका का पेड़ दिया जाने लगा, ठीक है, चौबीस सौ इक्यावन पेड़ ठेके के लिए दिए जाने लगा उस कंपनी को, तो उसके बाद से लोगों ने विरोध करना शुरू किया कि यार हमारा पहला मौलिक अधिकार हमारा बनता है कि हमें उस पेड़ को मिलना चाहिए, ठीक है, जिसके कारण से हम अपना खेती कर सकें, अपना रोज जीवन व्यापन कर सके, पर आप उस पेड़ को दूसरी कंपनी को दे रहे हो, ठीक है, पहला अधिकार हमारा है। इसके कारण से भी आंदोलन हुआ। दूसरा कारण ये रहा कि अगर मान लो दोबारा इसी तरह की बाढ़ आती है तो हम क्या करेंगे, हम अपना बचाव कैसे करेंगे, ये पेड़ रहते तो हम अपना बचाव कर सकते हैं, और आप बहुत अधिक मात्रा में पेड़ काटने के लिए कह रहे हो। तो ये सारा कारण था जो इस आंदोलन की शुरुआत होती है। अब देखो, जैसे ये ऑर्डर आता है कि चौबीस सौ इक्यावन पेड़ की कटाई होगी, तो उसके बाद ग्राम स्वराज संघ के द्वारा चौदह फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को एक मीटिंग बुलाई जाती है, आपात मीटिंग बुलाई जाती है, जिसके अंदर में सभी लोगों को बुलाया जाता है कि आओ भाई बात करते हैं, ये ऐसा ऐसा प्रॉब्लम प्रॉब्लम आ गई है। तो उस मीटिंग से सॉल्यूशन क्या निकलता है कि यार पंद्रह मार्च को हम विरोध जुलूस निकालेंगे, और सभी गांव वाले मिलकर एक विरोध जुलूस निकालते हैं। किसके खिलाफ? सरकार के खिलाफ, वन विभाग के खिलाफ, वन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ ये विरोध जुलूस निकाला जाता है पंद्रह मार्च को, ठीक है। पंद्रह मार्च के बाद चौबीस मार्च को क्या होता है, विद्यार्थी भी इसका सपोर्ट करते हैं, स्टूडेंट्स जो थे इसका सपोर्ट में उतरते हैं और वो भी एक विरोध जुलूस निकालते हैं, ठीक है, वन विभाग और वन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ। तो इस तरह से पूरा प्रक्रिया चल रहा होता है जो चिपको आंदोलन का रूप ले लेता है। अब आगे क्या होता है ये भी देखते हैं। तो छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को दो चीज़ें होती हैं, तीन घटनाएं होती हैं, सॉरी तीन घटनाएं होती हैं, तीन घटनाएं तीन घटनाएं क्या क्या होती हैं। पहला चीज़ ये कि सरकार द्वारा कुछ ज़मीनों को अधिकृत किया गया था, ठीक है, कब्जा किया गया था, लोगों जो गांव वाले थे उनकी लोकल जो लोग थे वहाँ के Uttarakhand के, उनकी ज़मीनों को सरकार द्वारा अधिकृत किया गया था। तो छब्बीस मार्च छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को क्या होता है, सरकार बुलाती है लोगों को कि आ जाओ अपना मुआवजा ले जाओ, जो आपकी ज़मीन हमने अधिकृत की थी उसकी मुआवजा ले जाओ। तो कुछ लोग चले जाते हैं भाई मुआवजा लेने के लिए। साथ साथ छब्बीस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर को क्या होता है कि वन विभाग के अधिकारी गांव वालों को बुलाते हैं, आ जाओ यार बातचीत करते हैं, आप आंदोलन कर रहे हो छोड़ो हटाओ, आ जाओ हम बातचीत करते हैं, कुछ सॉल्यूशन निकालते हैं। तो गाँव वाले जो कुछ बचे खुचे पुरुष थे वो चले जाते हैं इसमें बातचीत करने के लिए। अब गाँव में टोटल महिलाएं बसती हैं, वो भी कितनी महिलाएं, तो सिर्फ सत्ताईस महिलाएं बसती हैं, ठीक है। रैणी गांव था, रैणी गांव के टोटल सत्ताईस महिलाएं बसती हैं और रैणी गांव के सबसे नज़दीक में ही ये पूरा जंगल पड़ता था जहां से चौबीस सौ इक्यावन पेड़ काटने का ऑर्डर था, ठीक है। इस तरह का पूरा प्रक्रिया होता है कि भाई एक तरफ पुरुष सारे चले गए मुआवजा लेने के लिए, दूसरी तरफ बातचीत करने के लिए चले गए। अब तीसरा चीज़ बच जाता है भाई गांव में सिर्फ सत्ताईस महिलाएं। इन सब का फ़ायदा उठाकर क्या करते हैं, वो जो साइमन कंपनी थी वो अपने लोगों के साथ पहुंच जाती है पेड़ काटने के लिए। और जब गाँव के औरतों को पता चलता है कि यार ऐसा होने वाला है, पेड़ कट काटा जा रहा है, तो सारी औरतें क्या करती हैं, Gauri Devi के नेतृत्व में, जो मैंने अभी शुरुआत में बताया था Gauri Devi, तो Gauri Devi के नेतृत्व में रैनी गांव की सारी सत्ताईस महिलाएं जंगल में जाती हैं और वो पेड़ों से चिपक जाती हैं, ठीक है, पेड़ों से चिपक जाती है और उन्हें पेड़ों को काटने नहीं देती है, ठीक है। वहाँ पे पेड़ों को काटते समय वो बोलते हैं कि यार आप हमें काटो पहले, फिर पेड़ काटो। इस तरह की चीज़ें थी। जब बहुत सारी महिलाएं उसमें चिपक गई, मतलब सत्ताईस महिलाएं चिपक गई, ठीक है। अब जब इस तरह का होने लगा, पेड़ नहीं काटने दिया गया, तो इस आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन पड़ गया। और साथ साथ इसमें बहुत भारी संख्या में औरतों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। पहले तो सिर्फ सत्ताईस थी, शुरुआती समय पर सत्ताईस थी, पर धीरे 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 जब सबको पता चला, ठीक है, तो धीरे धीरे फैलता चला गया। क्योंकि अचानक से अगर किसी को बुलाएंगे तो ज़्यादा लोग आ नहीं सकते। जैसे ही इन्हें पता चला कि यार पेड़ काटे जा रहे, तो जो भी गाँव के सत्ताईस औरतें थी वो पहुंच गई भाई रोकने के लिए। तो ये था पूरा। अब आगे देखते हैं कि इनकी मांगे क्या थी। अब आंदोलन तो शुरू हो गया भाई पेड़ काटने से रोकने के लिए, जगह जगह लोग चिपकने लगे पेड़ से। अब इसमें मांग क्या की गई, ठीक है, आंदोलन की मांग क्या थी ये देखते हैं, चिपको आंदोलन की मांगे। तो इसमें सबसे मेन मांग था कि भाई ठेकेदारी प्रथा को समाप्त करो। जो इस तरह से ठेकेदारी प्रथा चल रही है, हम किसी को भी ठेके पे पेड़ दे दे रहे हैं, इसको समाप्त करो। दूसरा, श्रमिकों की न्यूनतम मजदूरी तय करो भाई, जो श्रमिक है, जो जंगलों में काम कर रहे हैं, ठीक है, वन विभाग के अंदर जो श्रमिक काम करते हैं, उनकी एक न्यूनतम मजदूरी तय करो कि यार इतना मिलेगा आपको। दूसरी चीज़, रियायती कीमत पर कच्चे माल की आपूर्ति करो भाई, जो एक रियायती कीमत, एक सही कीमत पर कच्चे माल को हमें दो, ठीक है। पेड़ों की कटाई पर दस से पच्चीस वर्ष के लिए रोक लगा दो, क्योंकि एक ऑर्डर है हमारे भारत सरकार के तहत जिसके अंदर में साठ प्रतिशत किसी भी जंगल में पेड़ होने चाहिए, तभी उसके बाद काटा जा सकता है। मतलब ऑलमोस्ट साठ प्रतिशत होने चाहिए, साठ प्रतिशत ज़्यादा है तो आप काट सकते हो, पर पेड़ जंगल को बचाने के लिए साठ प्रतिशत पेड़ चाहिए चाहिए होते हैं, जिसके लिए कहा गया कि पेड़ को फलने फूलने में पूरा मतलब सही से पकने में पेड़ों को दस से पच्चीस वर्ष के लिए हमें रोक देना चाहिए पेड़ की कटाई। अगर हम काटते हैं तो क्या होगा कि मिट्टी बहकर नीचे आएगी, जिससे नुकसान होगा बहुत ज़्यादा, तो पेड़ों की कटाई रोक देनी चाहिए, ये कहा गया। साथ साथ उनका ये भी मांग था चिपको आंदोलन का कि युद्ध स्तर पर वृक्षारोपण करना चाहिए, कि भाई जो ये आंदोलन हुआ है इसका रिजल्ट ये आना चाहिए कि वृक्ष जितने भी पेड़ कटे हैं या जो भी है, तो जंगल को बचाने के लिए, पहाड़ को बचाने के लिए और हमारी ज़िंदगी को बचाने के लिए, जीवन व्यापन को चलाने के लिए आपको युद्ध स्तर पर वृक्षारोपण करना चाहिए, पेड़ लगाने चाहिए। तो पेड़ कौन कौन से लगाने चाहिए, तो सफ़ेदा का, अंगू का, ऐसे कई सारे पेड़ों का एग्जाम्पल दिया गया कि ये पेड़ लगाओ जिससे हमारी जीवन व्यापन चलती रहे, ठीक है। और किसका क्या अधिकार है, ठीक है, किसका क्या अधिकार है जंगल पे, ये भी तय करो, ये भी बात की गई। क्योंकि जो गांव वाले थे वो मानते थे यार हम शुरू से यहाँ रहते तो हमारा अधिकार है, सरकार मानती थी हमारा अधिकार है, वन विभाग के अधिकारी मानते थे हमारा अधिकार है, कंपनी सोचती थी, जो कंपनी बाहरी प्राइवेट कंपनी आती थी वो सोचती थी हमारा अधिकार है, ठेकेदार सोचते थे हमारा अधिकार है। तो सबका वो तय का यहाँ पे कहा गया कि भागीदारी भी तय करो कि कौन सा किसका क्या अधिकार है, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी। आगे देखते हैं तो दोस्तों ये इस तरह के पेड़ हुआ करते थे, तो सीधे सीधे पेड़ होते थे जिसकी मतलब बहुत यूज़फुल होते थे, बहुत महंगे बिकते थे, जिसके कारण से इनको पेड़ों को कटाई की जा रही थी, ठीक है। आप देख पा रहे होगे किस तरह के पेड़ है और किस तरह से महिलाएं जो थी पेड़ से चिपक गई थी, जिसके कारण से इस आंदोलन का नाम चिपको आंदोलन पड़ा, ठीक है। इसका प्रभाव क्या रहा, अब आंदोलन तो हो गया, आंदोलन का हमने मांगे भी देख ली, अब इसके प्रभाव क्या रहे, प्रभाव क्या पड़ा, तो उन्नीस सौ अस्सी में van sanshodhan adhiniyam लाया गया, ठीक है, van sanshodhan adhiniyam लाया गया जिसमें वन की रक्षा के लिए कानून बनाए गए। केंद्र सरकार में पर्यावरण मंत्रालय बनाया गया, अलग से एक मंत्रालय दे दिया गया केंद्र सरकार के अंदर में, पर्यावरण मंत्रालय जिसका नाम रखा गया। वनों की कटाई को पर पंद्रह वर्ष के लिए रोक लगा दी गई। उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री जो थी इंदिरा गांधी, उन्होंने पंद्रह वर्ष के लिए वनों की कटाई पर रोक लगा दिया कि जंगल को कभी भी नहीं काटा जाएगा पंद्रह सालों के लिए।
ठीक है, इस आंदोलन का धीरे धीरे विस्तार हुआ, जो यूपी से मतलब Uttarakhand में शुरू हुआ था, फिर यूपी, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, बंगाल, अलग अलग जगह पे फैलता चला गया। ठीक है, जहाँ पे महिलाओं का बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना, ठीक है, ये शामिल था। महिलाएं भी बहुत बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही थी अलग अलग जगह पे, इसका आंदोलन को देखने के मिला। ठीक है, जिसके कारण से इसको ecofeminism का नाम मिला, जो मैंने शुरुआत में बताया था ecofeminism. ठीक है, जिसके कारण से देखा गया कि यार यहाँ पे औरतें पार्टिसिपेट कर रही हैं इस आंदोलन में, तो इसको ecofeminism में बदल दिया गया। उन्नीस सौ सतासी में इस आंदोलन को सम्यक जीविका पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जो ये आंदोलन हुआ था चिपको आंदोलन, इसको सम्यक जीविका नाम के अवार्ड को अवार्ड दिया गया इस आंदोलन को। ठीक है, ये इस तरह का पूरा आंदोलन था दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट आंदोलन है। ठीक है, तो इस तरह से देख पा रहे होगे आप किस तरह से गांव वाले हैं और पुलिस आती थी, उन्हें समझाती थी कि चलो छोड़ दो, पर मानने के लिए तैयार नहीं थे। ठीक है, पेड़ से वो चिपक जाते थे जब भी काटने की शुरुआत करते थे। अब हम कुछ महानायकों को जब जानते हैं कि इस आंदोलन के जो मेन कैरेक्टर थे वो क्या थे, कैसे थे। सबसे मेन आता है कैरेक्टर इसमें Gauri Devi, जो मैंने बताया था उनके नेतृत्व में जो सत्ताईस औरतें जाकर पेड़ से चिपकती हैं। अब Gauri Devi क्या थी, कैसी थी, ये जानते हैं। Gauri Devi का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस को Uttarakhand के लता गांव में हुआ था। ठीक है, इनके शादी मात्र बारह वर्ष की उम्र में हो गई थी। ठीक है, इनके जो पति थे मेहर सिंह, मेहरबान सिंह करके इनके पति का नाम था। इनकी मृत्यु मतलब हो जाती है और उनके कारण मतलब मृत्यु होने के बाद ना इनके जो बच्चे होते हैं इनके लालन पोषण की पूरी जिम्मेदारी इनके ऊपर होती है। बहुत सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है Gauri Devi को। ठीक है, Gauri Devi उसके बाद क्या करती है, मंडल महिला मंडल के अध्यक्ष बनती है। ठीक है, महिला मंडल होता है गांव के अंदर में, उसके अध्यक्ष बन जाती है, जिसके बाद से वो अलग अलग तरह की एक्टिविटी जो महिलाओं से रिलेटेड आवाज़ उठाना, मुद्दा उठाना, मतलब थोड़े थोड़े अपने स्तर पर वो कार्य करती थी। ठीक है, उसके बाद जब ये आंदोलन हुआ, जब Gauri Devi ने ये आंदोलन किया, चिपको आंदोलन किया गया, उसके बाद से इन्हें चिपको वुमेन के नाम से भी जाना जाने लगा। ठीक है, पूरे विश्व में ये चिपको वुमेन के नाम से प्रसिद्ध हैं। तो ये पूरा Gauri Devi का था। ये Gauri Devi की पिक्चर है दोस्तों। ये Gauri Devi इस प्रकार की थी, इस तरह दिखती थी Gauri Devi. ठीक है, इनकी शादी मात्र बारह वर्ष की उम्र में हुआ था और इतने बड़े आंदोलन को इन्होंने लीड किया। सोचने वाली बात है दोस्तों, कोई भी उम्र, कोई भी ज्ञान छोटा बड़ा नहीं होता। आप कभी भी कुछ भी चीज़ कर सकते हो, अचीव कर सकते हो। बस आपके अंदर मतलब हिम्मत होनी चाहिए, पैशन होनी चाहिए कि आप कर सकते हो, बस विश्वास होना चाहिए। अब दूसरे कैरेक्टर की बात करते हैं, sunderlal Bahuguna. इनका बहुत बड़ा योगदान है इस आंदोलन को करने के लिए। इनका जन्म नौ जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को होता है। देवों की भूमि Uttarakhand में उनका जन्म होता है, मरोडा नामक स्थान पर। ठीक है, अब ये दलित मंदिर को प्रवेश में, दलितों को मंदिर में प्रवेश दिलाने के लिए अधिकार के लिए आंदोलन छेड़ा था उन्होंने। दलितों को जब मंदिर में प्रवेश नहीं दिया जा रहा था Uttarakhand के अंदर में, तो भी उसके लिए इन्होंने आंदोलन छेड़ा था। आंदोलन क्या था कि भाई दलितों को भी मंदिर में जाने दिया जाए। साथ साथ उन्नीस सौ इकहत्तर में शराबों की दुकान को खोलने से रोक लगाने के लिए, उस पर रोकने के लिए, मतलब खोलने से ना खोले कोई दुकानदार, इसके लिए इन्होंने सोलह दिन का अनशन किया था। ठीक है, सोलह दिन तक के अनशन में बैठे रहे कि कोई भी शराब की दुकान Uttarakhand में ना खुले। ठीक है, इस तरह की इन्होंने कार्य किए।
साथ साथ इनको चिपको आंदोलन के कारण विश्व भर में वृक्षा वृक्ष मित्र के कारण नाम से जाना जाता है। वृक्ष मित्र मतलब क्या, पेड़ों के दोस्त, ठीक है, नाम से जाना जाता है। बहुगुणा के कार्य से प्रभावित होकर अमेरिका की फ्रेंड ऑफ नेचर नामक संस्था ने 1980 में इनको पुरस्कृत भी किया, ठीक है। फ्रेंड ऑफ नेचर नामक एक संस्था अमेरिका की जिस जिसने बहुगुणा को, सुंदर बहुगुणा को अवार्ड भी दिया, ठीक है, पुरस्कृत किया। पर्यावरण को स्थायी संपत्ति मानने वाला यह महान पुरुष आज पर्यावरण गांधी बन चुका है। इनको इनको पर्यावरण गांधी के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, ठीक है। इनकी तस्वीर कुछ इस प्रकार की है, आप देख पाओगे sunderlal Bahuguna ये है। अब आगे देखते हैं किस तरह से पेड़ों की कटाई हो रही थी तो जंगल का स्वरूप किस तरह से बनना था। ये फिर जंगल जो चमोली जिले के जो जंगल था वो इस प्रकार से बन गया था, ठीक है। आगे देखते हैं ये उद्घोषणा वाक्य था, ठीक है। घोषणा वाक्य जब पेड़ों की जब कटाई की जा रही थी, जब आंदोलन किया जाने लगा तो ये sunderlal Bahuguna के द्वारा दिया गया उद्घोषणा वाक्य था जहाँ से इस आंदोलन की शुरुआत हुआ। इसमें क्या कहते हैं, क्या है जंगल के उपकार, मिट्टी पानी और बयार, मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने के आधार। बिल्कुल सही कहा गया है दोस्तों। यहाँ पे यहाँ पे बयार मतलब हवा, ठीक है, मिट्टी पानी आपको समझ में आता है, उपकार मतलब एहसान। जंगल के क्या है, अगर पूछ रहा है इसमें सबसे पहला लाइन पूछता है कि जंगल के क्या है एहसान, मिट्टी पानी और हवा, ठीक है, मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने के आधार। आपको अगर जिंदा रहना है तो मिट्टी भी चाहिए, पानी भी चाहिए और बयार भी चाहिए। तो जो जंगल था, सबसे पहले जो पेड़ थे वो जंगल पेड़ मिट्टी बचा के रखते थे। तो पहली चीज़ मिट्टी, मिट्टी अगर मिट्टी बची हुई है तो ऊपर से आपको पता होगा कि पहाड़ों के जरिए ही नदी का पानी नीचे आता है, ठीक है। तो दूसरा चीज़ पानी का भी वो साधन बनता है, ठीक है। तीसरा चीज़ बयार, अगर पेड़ है तो हवा चलती है, आप अगर पेड़ के नीचे बैठोगे तो आपको कितना आनंद मिलता है, हवा चल रही है, लग रही है, ठीक है। तो इसके कारण से बयार भी यहाँ पे ऐड किया गया, मिट्टी पानी और बयार जीवन के आधार। सच्ची बात है दोस्तों, ये बिल्कुल सही। तो वीडियो आपको फ्रेंड्स कैसी लगी, ठीक है, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ साथ आप चाहो तो अगर हमें Facebook, Instagram, WhatsApp पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। आपको अगर इसकी लिंक चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Facebook पे हमारे दी इंग्लिश नब के नाम से आईडी है, Instagram पे the E Nub 2019 के नाम से आईडी है। अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आप हमें Telegram पे the E Nub के नाम से फॉलो कर सकते हैं। Telegram पे हमारी ग्रुप है, वहाँ पे आपको इसके पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। और किसी भी तरह की और भी पीडीएफ चाहिए तो वहाँ पे आपको पीडीएफ बहुत सारी मिल जाएंगी। Friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye friends, all the best.